Hey everyone. In this video we will discuss important poetry's of MEG7 that is Indian Literature. इंडियल Literature की अगर हम बात करेंगे MEG7 में. आपको पता होगा कि MEG7 का syllabus है, bunch of poetries are there, right? बहुत ज़्यादा poetries हैं इसके अंदर, और poetry का session important है भी क्यूंकि exam में repeat करता हुए. तो इस वीडियो में हम उन पोईटरी की बात करेंगे जिनका रेपेटिशन लेवल जो है वो सबसे जादा है बिकर्स अहाँ वी जज़ज दाट इस पोईटरी आर वरी इंपर्टन अन बेसिस ऑफ रेपेटिशन और प्रिवियस एयर्स क्वेशन पेपर तो आफ्टर अनलाइजिग पेपर उफ लास्ट फोईटरी आप यहां पर सोचने की बात यह है आप है यहर आइवंट मेंशन दर लाइन ऑफ देट पर्टिकुलर पोईटरी क्योंकि कभी कभी क्या होता है जो सम्टाइम्स की अभी के एग्जामिनेशन में फर एग्जांपल ब्राइड ओफ फायर का फर्स्ट पेरेग्राफ दे दिया फो सकते हैं नेक्स जो दिसांबर बैच का एग्जाम हो ब्राइड ओफ फायर का ही लास्ट पेरेग्राफ दे दिया लास्ट टेंजा दे दिया यह आपके लिए इंपोईटरी ही आपके लिए इंपोटेंट है जादा नहीं है सिर्फ यहाँ पे कुछ सेलेक्टिव पोईटरी की बात करूंगी मैं तो नंबर यहाँ पे मेंशन है देख लिजिए लाइक ब्राइड ओफ फायर इसका रेपिटिशन बहुत जादा है अमीजी सेविन की बात करें तो लव एंड डेथ यह हर साल आती है इंट्रोड़क्शन के बात करेंगे बैग्राउंड कैजुली दा हाप ओफ माइ कंफ्री लोटस दे लोटस पोईटरी जो है उसका भी बहुत जादा रेपिटिशन है दा ओल्ड वोमेन सीता टू इंडिया माइ नेटिव लैंड रूमीनेशन गॉल्डन लाइट बस तो यह नहां पर मैंने इन पोईटरीज को असेंबल किया यह जितनी भी पोईटरीज है मैंने इनके आगे लिखा नहीं है कि वो कौन-कौन से यह में आई है बट यह हल साल रपीट हुई है राइट ट्वंटीवान ट्वंटी नाइटीन एटीन सेवंटीन सिक्टीन तो इस तरीके अगर आप इतनी भी कर लेते हैं तो अट लिस्ट आपका एक अच्छा इंप्रेशन रहेगा एक्जामिनेशन में और आपको कॉन्फिडेंस बिल्डब रहेगा यह तो बात हो गई कि इंपॉटरेंट पॉईट्री इस क्या होती है अब बार बार आपके कमेंस आरे कि हाव राइट आन्सर रिगार्डिंग आटीसी आटीसी मतलब वही होता है जो पॉईट्री की लाइन सापको एक्जाम में गीवन होती है तो जब भी आप पॉईट्री के आंसर को असेंबल करते हैं तो वहां पर क्या होना होता है तीन चीजे आपको मेंशन करनी होती है सबसे पह कि अगर आपको पॉईट से रिलेटिट कुछ चीजे याद है तो आप उसको भी मैंशन कीजिए कि उस पॉईट का कोई इंपर्टेंट वर्क याद है तो आप वो मैंशन कीजिए और अगर उनके बारे में कोई अचीवमेंट याद है कि उनको कोई मैडल मिला पदमश्री म मिला या नोबल प्राइज मिला कुछ भी मिला अगर आपको जो भी उनसर रिलेटिड या आता है तो आप उसको फर्स्ट परेग्राफ में मेंशन करेंगे जहां पर आपने लिखा नेम ओब दा पॉयम और पॉयम की नाम को अंडरलाइन कर दीजिए और पॉयम की नाम को अंड कभी चार लाइनस गिवन होती हैं कभी दो लाइनस किन तुट ईसके बाद आपको क्या करना। लास्ट पेरेग्राफ में आपको लिखना होता है कि उन लाइन्स में कोई सीमिली का यूज किया गया है, किसी मेटफर को लिखा गया है, ठीक है, महाफिक किस तरीके से चीजों को प्रेजेंट किया गया है, मेटफिजिकल पॉईटरी है या फिर एक woman को लिकर poetry लिखी गई है Victoria Nera की poetry है जो भी आपको उससे related याद है आप उन चीजों को लिखेंगे मतलब की poem और poet के नाम को छोड़ के poem की explanation को छोड़ के जो भी उसमे grammatically चीजें यूज की गई है उन चीजों को आप mention करेंगे paragraph number 3 में तो I hope चीजें आपके लिए clear हो गई हैं आप कुछ student की mind में question आ रहा होगा कि suppose exam में four lines to RTC की given है उसकी exact meaning नहीं पता कि poet क्या कहना चाहरा है लेकिन आपको ये पता है कि complete poetry क्या बोल रही है तो आप क्या करेंगे अगर आपको कुछ नहीं आता तो उस case में मैं आपको बता रही हूँ कि जो second paragraph है वहाँ पे आप किसी भी poem की अगर summary आपको याद है या उस poem में क्या elaborate किया गया है क्या mention किया गया है then you have to write on it because something is better than nothing don't skip any question any point in the examination so stay connected बात करेंगे next video में important short story की और non-fictional prose की तब तक इनको complete कर लीजिये exam से पहले your exam is on the way so good luck for the exams and don't take tension if you have any problem any query then write on the comment section I will try to shout out or I will try to give the answer or give the reply so stay connected thank you and good luck for your exams